Assalamalaikum रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट खबरें जो आ रही हैं वो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं। जो सऊदी अरब में रहने वाले अजनबी लोग हैं उन तमाम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी और इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए फिर बढ़ते हैं अपडेट की तरफ।
पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में कोरोना वायरस के केस का बढ़ने का सिलसिला लगातार जारी है। आज भी पिछले 24 घंटे में 590 नए कोरोना वायरस के मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं, जबकि तीन सौ छियासी लोग ठीक हुए हैं और सात लोगों की मौत भी हुई है। पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा मरीज रियाद के अंदर रिकॉर्ड पर आए हैं, जिनकी तादाद दो सौ अड़तीस। उसके बाद मक्का मुकरमा एक सौ ग्यारह, ईस्टर्न चौरासी, मदीना मुनव्वरा चौंतीस, नॉर्थ तीस, हायल बाईस, कसीम अट्ठारह, असीर सत्रह, तबूक बारह, जाजान दस, नजरान सात, अलजौफ चार और बाहा में तीन केस रिकॉर्ड पर आया है। सऊदी अरब में इस वक्त एक्टिव केस की तादाद बढ़कर पाँच हज़ार चार सौ बावन तक पहुंच चुकी है, जबकि आईसीयू में जो केस है उनकी तादाद छः सौ निन्यानबे हो चुकी है। सऊदी अरब में अब तक तीन लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ सत्तानबे केस रिकॉर्ड पर आ चुके हैं। तीन लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ उनहत्तर लोग ठीक हुए हैं और छः हज़ार छः सौ छिहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए गेम चेंजिंग प्लान्स। सऊदी अरब में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए कई तरह के प्रोग्राम शुरू किए जा रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक बताया गया है कि सऊदी अरब में कई सालों से क्रिकेट खेला जाता है, लेकिन यह क्रिकेट दक्षिण के गैर मुल्कियों के ज़रिए खेला जाता है सऊदी अरब के अंदर। लेकिन अब चीज़ें काफ़ी तेज़ी से बदल रही हैं। अब सऊदी शहरी भी क्रिकेट में दिलचस्पी ले रहे हैं और सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को बढ़ावा देने के लिए कई तरह के प्रोग्राम भी सऊदी अरब के अंदर क्रिकेट के हवाले से शुरू किए जा रहे हैं। सऊदी अरब के जो खेल के अध्यक्ष हैं उनका कहना है कि सऊदी अरब में भी एक नेशनल टीम तैयार की जाएगी क्रिकेट के हवाले से, जो बाकी देशों के बाकी देशों की तरह वो भी क्रिकेट अलग-अलग देशों के साथ खेलेगी। यानी कि सऊदी अरब भी अपनी एक नेशनल टीम क्रिकेट के हवाले से तैयार करना चाहती है जो बाकी देशों की तरह क्रिकेट खेले। तो ये एक खबर थी, सोचा आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर कर दिया जाए क्रिकेट के हवाले से।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आप लोगों के सवाल आ रहे हैं कि भाई सुनने में आ रहा है कि नए वीज़े पर जो लोग सऊदी अरब आना चाहते हैं वो तमाम लोग नेपाल होकर सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हैं, यानी कि इंडिया से नए वीज़े पर नेपाल जाएं और नेपाल से फिर सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी इस तरह का कोई भी अपडेट जारी नहीं हुआ है कि आप नेपाल होकर सऊदी अरब में नए वीज़े पर एंट्री कर सकते हैं। फ़िलहाल अगर इस तरह का कोई भी बात आपसे कह रहा है तो ये फ़िलहाल कोई भी इस तरह की अपडेट नहीं है कि आप नए वीज़े पर नेपाल होकर सऊदी अरब आ सकते हैं। हाँ, अगर आप छुट्टी पर गए हुए हैं तो एक बार आप नेपाल में गुजारने के बाद चौदह दिन आप सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो, लेकिन नए वीज़े पर लोग नेपाल या फिर किसी भी अदर कंट्री से वाया होकर सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। और आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि अभी सऊदी एम्बेसी जो इंडिया के अंदर मौजूद है उसने भी अपना काम शुरू नहीं किया है। जब वो जो वीज़े का काम वगैरह है वो शुरू कर देगी, उसके बाद ही लोग नए वीज़े पर सऊदी अरब आ सकेंगे। तो जैसे ही कोई अपडेट आती है इंशाअल्लाह आप तमाम दोस्तों को अपडेट जरूर करेंगे।
इसके अलावा कुछ दोस्तों के ये सवाल आ रहे थे कल की वीडियो में कि भाई जो आप बता रहे हो ओमान होकर सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हैं, तो ओमान में जाने के बाद हमको चौदह दिन रुकना पड़ेगा और ओमान जाने के लिए क्या रूल्स है ज़रा इस बारे में बता दें। तो आपको बता दें कि अगर आप ओमान जाते हैं, ओमान से सऊदी अरब में एंट्री करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप ओमान पहुंचने से पहले अपने देश से ही आपको ओमान के अंदर होटल की बुकिंग कर लेनी है, उसके बाद ही आप ओमान के अंदर एंट्री कर सकते हैं। अगर आप होटल की बुकिंग किए बिना ओमान पहुंचते हैं तो आपकी ओमान के अंदर एंट्री नहीं होगी। अगर आप किसी एजेंट के थ्रू जाएंगे तो फिर एजेंट को तो हर चीज़ पता ही है, वो खुद ही रूम वगैरह बुकिंग करने के बाद ही आपको इंडिया या आप पाकिस्तान या किसी भी ऐसे देश से जा रहे हैं जिस पर पाबंदी लगी हुई है, उस देश से अगर आप ओमान होकर सऊदी अरब में एंट्री करना चाहते हैं तो आपको होटल की बुकिंग पहले से ही करनी होगी। तो ये एक अपडेट थी, सोचा आप दोस्तों के साथ शेयर कर दिया जाए। इसके अलावा आपको जो है वो ओमान पहुंचने के बाद चौदह दिन वहां पर रहना है, क्वारंटाइन में बिताना है, उसके बाद आप सऊदी अरब की टिकट लेकर सऊदी अरब के अंदर एंट्री कर सकते हैं।